सूपर हिट हिंदी मूवीज और उनके सीन सॉंग्स देखने के लिए सबस्क्राइब करें हिंदी मूवी प्लेक्स करें हिंदी मूवी प्लेक्स देखने के लिए सबस्क्राइब करें हिंदी मूवी और उनके सीन सॉंग्स कि यूरॉनर्स ये वोग पेशेवर स्मगलर है जो इंडो चाइना और मंगला देश बॉर्डर कर किंग कहलाता है स्मगलर किंग ये तीन बार जेल तोड़ कर भागा है और पिछली बार पोलीस की हिरासत से हवा हो गया था जिसे स्मगलिंग किंग पिन का जा रहा है वो एक एक सर्विसमेन है जो इंडो चाइना वार में लड़ा और अपने देश की रक्षा करते करते ना जाने इसने कितनी गोलिया खाई जिसके निशान अब तक इसके बदन पर मौजूद है इनके खिलाब को इल्दान थावित नहीं कर सकी इसलिए अदालत इन्हें बाइज़त रहा करती मुल्डे मली जाजे से क्रिमनल कुछ भी कर सकते हैं स्मगलिंग से लेकर ट्रेन डखेती और कच्छ सकते हैं मुल्डे मली जाके संगीन जुर्मों को सुनकर अदालत भिल जाएगी संगे इस्दाट नहीं गुड़क फटेशन वाजोर में जितनी भी ट्रेन राबरीज दावरों के गट हुए कि अजय मैन हैं तो जूजय बढ़ा है कि हैं पर यहां जब इंजम ठीक है आपिंग जहाज को ने नजीक बॉला लिया है तर्फ दस मील दूर हुँ लड़कें को भार निकालो वाइस अरे यह अरे आप चलो बोट में बैठ जो बोट में आमें कहां ले जा जा रहा है अरे तुमको पी उसी जन्नत में भेज रहा हो यह पनी करणा जाकर अपनी अपनी के साथ हूं Day करो जास्राल हजबन सákना है को यह यहीं पमारे थी ये जा दो जो रही हो मतना हुआ को जो डरीन के सिद्वेश पि karma को जो को शाथ है कि पुलिस आ रही है अब क्या होगा तुम बेन लेकल जाओ लड़के को मैं समाल लोगा सियो तुम बोट लेकर फालो निगल जाओ कमान हर्याओ कमान पास कि लिए कर दो अब करो भी समय को कि अधे जंदानिक जैसे ने पुलो वैसर बोलना कि अ कि अ हो रहा है कि अ हूगाम कौन सा ऑंक अ हम तो यहां पर हवा काने आये हैं फूस्टी यह कि एधिक बोल रहे है कि यह सच कह रहा है कि लड़कियों का व्यपार करता है और कहता है कि हवा खाने आए था अवा तो मैं तुझे खिलाओंगा हवालात में लेचले संदर आओ बैठो जलो कि खतब हो गया मसद्रा साब क्या वरत तुमजी परेडा और लड़किया थी ना रहा एंड मोके पर पुलिस आ गई और परेडा अरेस्ट हो गया और लड़किया वह भी पकड़ी गई तुम भी अब घ्रशान मत हो मिरचंद में जूजाईगा है है अलू मलोतरा क्यों वह है का याद किया परेरा पकड़ा गया है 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 जब यहाद इन हावालात में रहेगा तो क्या पर्क परता उसके लिए कौन सी नहीं जगा है हां हां कल पेफस बेज़ देना छुड़ा दूगा क्या जो दिया हो जाएगा हां बाबार यह आनर लड़कियों को फ्लेश ट्रेडिंग के लिए भेचने में इनका भी हाथ है यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब और इमांदार इंसान पर बे बन्याद इल्जाम लगाए जा रहे हैं और इन बातों का के से कोई तालुक नहीं सवाल वो पूछे जाएं जो इस के से तालुक सब्सक्राइब लड़कियों को समंदर के किनारे क्यों बेजा गया था आप भी खमाल करते हैं वगील साब तरफ आप भी नहीं जानते लेकिन सारी दुनिया जानती है कि मैं औरतों की कितनी सिद्गता हूं इन बदनसीब बच्चियों की सेवा के लिए ही तुमें यह महले समन्दर के किनारे यह बच्चिया पिकनिक पर गए थी हैं हजूर पिकनिक तो बहाना था गगन वहर इलाल किया सच नहीं कि ने हिंदुस्तान से बाहर बेचने के लिए समंदर के किनारे बेजा गया था नहीं क्यों भी थी जो चिंसान आप अबड़िक्शन अस्टेंड ठीक है मुझे आपसे और कुछ नहीं पूछना है लड़कियों के स्वेवपार के पीछ एक गैंग है एक बहुत बड़ा रैकेट है जिसमें बहुत से बड़े-बड़े लोग और उनके एगेंज शामिल है लुझे मुल्जिम साइमन परेड़ा उसी गैंका ऐस एजयंट इस गैंको खतम करने के लिए जिजरूरी है कि मुल्जिम साइमन परेड़ा को पुलिस की रासत में कम से कम एक महीं तरफा जाए ताकि पुलिस अपने फर्स को अंजाम दे सके सबसे पहले मैं पुलिस के गवा इन लड़कियों से कुछ सवालात करना चाहता हूं प्रसीड जाहिए अपलो आपका नाम मीना शर्मा तो मीना शर्मी जी आप गीता पर किनारे क्यों गई थी और क्या हुआ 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 है जी जी वह कान खोल कर सुमलो अगर इस बयान के अलावा कुछ दूसा बयान दिया तो एक एक गोली सोड़ा दूगा सब्सक्राइए जी वह समंदर की किनारे हम सब पिकनिक पर गए थी वहां कुछ लोग नाव पर आये और ह हमें जबरदस्ती खीच-खीच कर अपनी स्टीमर की और ले जाने लगे ओ आपको इस अदालत में कोई आशा आदमी नजर आ रहा है जो उस वारदात के वक्त वहां पे था देखे देखे ज़रा जोर से देखे यह साब वहां पर दिए जिन लोगों ने आप पर हमला किया उ है यह अधीक परेघ्वятся परियां 박्रवफ दीने देखे एदो उसमयं हमारी नहीं वह फीन लड़किम ऑगर विर सिद formations प्रीम पर लेगा लेकिन उबजन लेकिन अभी लड़किों ने अदालत के सामने वागर कि से दो अपनी मद्कार की शूनते ही पर्यरा साहं इनकी मदद के लिए आए यार हाँ पुलिस के पास जो ब्यान है मुझे उस पर शक नहीं है लेकिन व्यान पुली स्टेशन में लिया गया जाहिए कि पुली मैं आदाले से दर्खवास करूंगा कि यह केस कारीच किया जाए काउंसल पर डिफेंस ने जो पॉइंस उठाए हैं और जो बयानत अदालत के सामने आए हैं उन से जाहिए कि पुलिस के पास इल्जाम को साबित करने के लिए कोई मजबूत सबूत नहीं है इसलिए अदालत हुक्म देती है कि जिफिंड इंसामन पेरिड़कों पुलिस के हिरासत से फॉर्ण आजाद किया जाए जैन साब आपका शुक्रिया अदा कैसे करें आपकी महरवानियों के कीमत पैसा तो नहीं है लेकिन फिर भी हमारी तरफ से एक मामूली सा मेहंताना को बोल कीजिए मलातरा साहब आप जानते कि मेरी फीस पांच अजार उपए है यह गड़िया तो फीस हजार की इसे फीस मत समझीए जैन साब यह तो परेरा को पुलिस के फंदे से बचाने का चोटा सा नजराना है आप तो जानते हैं कि मैं मैंताना लेता हूं नजराना नहीं हाँ अमीद गगन आज से दिवश्कार दिवश्कार में जाज़त चाहूंगा मनातरा साथ पैसे तो लेते जाएए आप मालिक है कहिए कैसे आमिद साथ मैं तो ठीक हूँ तुम कैसे हो मलतरा बस आपकी मेरवानियों के बोच तले दबा हुआ हूँ जायंत तुम मुझसे जगड़ा करने आया हूँ ओके ओके यार अगर लड़ना है तो किसी अची जग़ा चल कर लड़ते हैं यार मेरी बात को मजदाख में बढ़ टालो प्लीज कॉन टाल रहा है भाई घर चलते हैं आनू भी काफी दिनों से तुमारे बारे में पूछ रही तुम अनू से बाद भी कर लेना और मुझसे जगड़ा भी कर लेना कमान अच्छा लो बन कर देखना नहीं नहीं देखूंगी बाबा वान तू मैं चुप लाई के मिठो तुम बताओ ननीदा कहा चुपी है अधार पकड़ी गई ननदी ता पकड़ी गई मामी मिठो आपका पका चमचाय का बता जेता है मैं नहीं कहलूंगी आपके साथ नहीं नहीं देख तुसी मैं किसे पगड कर ला हाऊ हाँ पापा अप्राइब आपके लिए लाए अपके लिए गरम गरम चाय नहीं इसके लिए कुछ थंडा ला इसका पाड़ा बहुत चड़ा हुआ है यह तुम अभी भी मेरी बाद को मदाक में ले रहो जरा सोचो कि अद्या बैटो लेकिन क्या क्या डॉड़ा ने दवान देता उसी तरह यह मेरा पेशा है तुम्हें बढ़ते हुए जर्म की कोई परवानी तुम्हें सिर्फ अपने पेशा की शान प्रेवारी है तुम कहा चाहते हो कि मैं क्रिमिनल के मुकद में लड़ना बंद कर दूं औ मेरा मतलब मेरा मतलब यह नहीं मेरे कहने के मतलब यह है पुर fun अगर मैं तेरी आंटी को चेल में बंद भी कर दो ना तो तेरे पापा उसे दो मिनिट में छुड़ा लाएंगे और बहुत बड़े जादू करें यह पापा आप जादू करें में जादू दिखाएं ना पापा कि अधार फे थैद कामॉं कंत्रेलो कि विस्त nerede कि न क्यातनी मारी कि यहां अले मतंट्री में Kyle कि आने प्रभाएं उन्यमूंत थे खुट्पेृ यहां नहीं बंभी में आरे तुमें नहीं कि मैंने फोन इसलिए कि मैं एक हफ्ता और रहना चाहती हूं प्रिया एक हफ्ता और रुपना चाहती है क्योंकि कुछ लड़कियों का गुरूप हाइकिंग के लिए जा रहा है तो फिर अकेली कैसे आगी उटी से हां अरे मेरा शोड़ा बही ना बुझे वाज कर लोट रहा ह तो पीछे ही पढ़ जाएगा हां मैं अकेली आजाओंगी हो कि भावी बचके यह गौड वह तो ठीक है लिए कि किस आदमी के बार में बात कर रहे थी बड़ा थर्ड क्लास है तुम्हारी पीछे पढ़ जाएगा भावी ऐसे एक आदमी का नाम ले थी जो यहां आया हुआ करें कि इसके साथ लोता ना कौन है वो वह बंबरी में हमारे थाई साथ है इस्टा अमिद गुपता उनके छोटे बाई मिस्टर विजय गुपता थर्ड क्लास आदमी है तुम्हार थी जोबान में दिल ने कुछ कहा है आँखों की जुबान में दिल ने कुछ कहा है ओ तेरे मेरे बीच में कुछ हो गया है आँखों की जुबान में दिल ने कुछ कहा है आँखों की जुबान में दिल ने कुछ कहा है कब बादल छाये, कब पर साथ हुई, ये मैं क्या जारू, कब क्या बात हुई? कब बादल छाये, कब कर साथ हुई, ये मैं क्या जारू, कब क्या बात हुई? तेरे साथ हुई, मेरे साथ हुई, ना तेरा कुशूर है, ना मेरी खता है, आँखों की जुभान में दिल ने कुछ कहा है। तेरे मेरे बीच में तुछ हो गया है, आँखों की जुभान में दिल ने कुछ कहा है। हम है कितने पार तिर भी दूरी है, ऐसे मिलने में क्या मजबूरी है। हम है कितने पार तिर भी दूरी है, ऐसे मिलने में क्या मजबूरी है। तोड़ी की दूरी बहुत जरूरी है, क्योंके इंतजार में प्यार का मजबूरी है। आँखों की जुभान में दिल ने कुछ कहा है। मेरे दिल का ये हाल किया तुने पंचे जिले में डाल देया तुने मेरे दिल का ये हाल किया तुने पंचे जिले में डाल दिया तुने अच्छे ठागे से पाज लिया तुने जाने ये इनाम है या कोई सजा है। आँखों की जुभान में दिल ने कुछ कहा है। आँखों की जुभान में दिल ने कुछ कहा है। यहा कितनी गर्मी है। वाह क्या मौसंता ठड रॉमैंटिक है। अच्छे सुनो, बंबई में मिलने का प्रोग्राम कैसे बनेगा। कमाले बंबई इतना बड़ा शहर है किसी भी कोने में मिल लेंगे। यहां तो जैगा फिक्स करेंगे। आँखों करके करेंगे। नहीं बाबा नहीं। नहीं बाबा नहीं। भाबी ने जरा सभी सुन लिया। तो रात दिन छेड़ेगी। चेर चेर के परेशान कर देगी। दूसरों का इश्क बहुत जल्दी सुनती है वो। उन्हें तो हवा तक नहीं लगनी चाहिए हम दोनों के बारे में। तो कितनी दर्ती है अपनी भाबी से.. भभ- जबिख- भाबी। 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 हाए। कैसे हो.. तुम कैसी हो.. अच्छी हो.. चैरे तेरा सभान है। नमस्कार, भाबी- जी। कैसे आप था है oni.... अरे हां तुम है तो उठीगे थे हैा..ठिक हूँ। लगता समान आगया है प्रिया जी आप अपना लगेश का टैग देंगी तुम्हें समान ले आओं अजीब आदी है आप उटी से पीछे लगें आप मेरा पीछा छोड़े और अपने रास्ते जाए अरे प्रिया यह वीजे हैं आविद भाई साथ के छोटे भाई जानती है मु आप लोगों के तरीके में खूब जानती हूं अरे क्या पक्ति जा रही हो वीजे ऐसा लड़का नहीं है दे दे बैगेश टिकेट दीजी ना प्लीज वह समान आगया है ने तो पीला सूटकेस है मेरा जायंता हूं लड़कियों के लाल पीले सूटकेस ही होते हैं यह क्या तुम्हें वीजे से इस तरह पेशनी आना चाहिए था अरे छोड़ो ना भावी यह साहव अपने आपको रोमियो समगते हैं रोमियो यह से मैं इन पर सिदा हो जाओंगी अच्छा भावी भया कैसे हैं वैसे ही है वही कोट वही मुकदमे हमारे लिए फुरसत कहा है लो अ आ गया यह यह ना अपका पीला सुटके वीजे तुम जाओगी कैसे मैं वह चलो ना वैसे क्या जूरत मैं मैं बश्बा कर लूँगा चलो ना वीजे ची का आप कहती है तो यह कह रही है इसलिए कि अपना घर अकिर अपना ही घर अथाँ मज़ा गया यह कुछ में यूर यूर्णर पे मुकदमार के अरिया है वह बहु किन रहा है वहां गरेची यह बहुनका चुछालगा बेदुनियाद खसनों के खिलाफ खिलाफ है जूटा चूटा आप बहुत रहें तो आप ऐसा कीजे, मिठ्टू की तरह हरी मिर्च खाया कीजे, तकि जुबान बिल्कुल साफ हो जाए, अब आप भाईया का प्रोग्राम बताइये मुझे, मुझे अब बाईया का प्रोग्राम बताएं मुझे, जी साफ कर लॉटरे सुबह, मदरास हाई कोल पे, अर्इवल लेने के लिए आप दोनों एयरपोर्ट पर हाँ इन्हें बता दो प्रिया हमें मजबूरी में आना पड़ा है आप इतने बीजी बैरिस्टर हैं कि घर पर आपको वक्ती नहीं मिलका हमने सोचा एयरपोर्ट चरकरी मिलने हाँ और आपसे मिलने का अपॉइंटमेंट में अच् में आपने अपने आपको चाहिए बाई बाई प्रजाए बाई पर आपको प्रजाइड करना है यहां वह भी ज़रूरी है आप सिधा हाई कोड़ा जाएंगे लेकिन शाम्पू थाड़ा वाग दे सकते हैं ना हाँ मैं शाम्पू पांच बजे घर पहुंचाओंगा पांच आपको प्रजाइड करना है सर हाँ वह भी जरूरी है शाट साथ जाएंगे आपकी खिला बहुत से केसे स्पेंडिंग है उन सबका फैसला होना है समझया हाँ समझ गया बिलकुल समझ गया जब आप दोनोंने मिलकर समन इसू करी दिया है तो मुझे तो पेश होना ही पड़ सब्सक्राइड करते हैं यह सब क्या है अरे बेटा लेकिन कहां अरे अरे सुनो अरे वाई यह सब कुछ क्या हो रहा है मुझे उल्लू क्यों बनाए जा रहा है आप आई यह तो सही पताते हैं वाई सी उदर नहीं आज ऑफिस बंद है पापा बैच जो हां अलीजे अलीजे तेरी आते घर भी चैकने लगता है यह जुरू होगे तेरी शैतानिया अरे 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 तू बेट्रूम अच्छा तो मेरे घर की जोग्रफी मुझे ही बताई जा रही हैं यहां क्योंकि आप जोग्रफी और हिस्टी दोनों ही भूल चुके हैं वो कैसे आज तारी कान से है आज तारीक है 14 एप्रिल जी हां 14 एप्रिल और क्या बस मैंने नहीं कहता आप इस्टी भी बोल चुके हैं आपको याद नहीं आज आपकी शादी की सालगिरा है ओ गाड अनो आपकी कमरे का रस्ता तो यह है यह तो यह चलिए भावी मैं आपका मुजरिम लिया है प्रिया तुने इस कमरे को तो बिल्कुल सुहाग राज की तरह सजा दिया हां जी बिल्कुल मगर वो नो आग्यूमेंट्स बहस की इजाजत अदालत नहीं देती आज की तारीक भूल जाने के जुर्म में आप दोनों को दो घंटे के ल तक के लिए बाई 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 आरे सुन तुन बाई बाई कुछ याद आ रहा है हां सब कुछ एक एक बाद शादी की वो पहली रात तस साल गुदर गए लेकिन तुम आज भी नहीं हो सुन्दर हो जुट मत बड़ी अब तुम एक बितिया की मा हूँ अनू तुम कितने भी बच्चों की मा हो जा लेकिन मेरे लिए नहीं और सुन्दर होगी हमेशा के लिए उस पहली रात की तरह याद हो रात हुआ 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 है अज़ा है कि अज़ा है अरे यह चेहां गुंगट निकाले क्या बैठी यो तुम समस्तियों में दीरे से आऊंगा यह गुंगट अब्धाओंगा और और क्या तुम जितनी सुन्दर थी उससे और ज्यादा सुन्दर हो गई आज कुस रोज किसने सजाय था तुम्हें क्यों मेरे सहली और ने आज मैं सजाऊंगा तुम्हें पहली रात की दुलन की तरह हूं हरी गाका आप इसे यहां रखिए दुदीरे आंटी दोखन आंटी आया कैसे हो अरे आंटी ची आप आगी तुम फोन करो मैंना हो यह कैसे हो सकता है भावी आपको देखके ताजू में पढ़ जाएगी कि आप नासिक से कैसे आगी मैंने भी किसी को बताया नहीं कि आप आने वाली हैं अच्छा पाटी ठीक नौ बजे शिरो होगी सब्सक्र काब आराम की अच्छा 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 डिज़ा यह वावी यह बहुत बहुत आप अशिर्वाद को भाष को आए जैन आए जैन बहुत-बहुत मुवारको मुपारको तब मैद दर्बैस अगर हमें पहले मालूम होता यह लीजी परिया यह लीजी अकली के काटूंगे दस साल हो गया हमारी चादी के अरे हां दस साल यास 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 कि अरे भाई मुबारिक बाते नहीं चलेगा वी ओने साम साम मैं क्या गांबी लिए स्पोर्ट आज हम आपको नहीं चोड़ें गाना तो गाना भी पड़ेगा आज जल दिये भाई सो साल तक ऐसे जशन चलते रहें तोहारी जिंदगी सलामत रहे यास जिंदगी साब रसकी सही जिंदगी साब रसकी सही जिंदगी का भरोसा नहीं जिंदगी साब रसकी सही चांद छुप जाए कब क्या पता चांद नी का वरोसा नहीं चांद छुप जाए कब क्या पता आग थोड़ी सी दिल में लगा के रखो अपने दिल की शमा भी जला के रखो आग थोड़ी सी दिल में लगा के रखो अपने दिल की शमा भी जला के रखो गर्चरावों से गर्चरावों से रोशन सही रोशनी का वरोसा नहीं चांद छुप जाए कब क्या पता युहीं चलते हुएं पास हुँ आगरे आज ये सोच के हम तो घबरा गएं युहीं चलते हुएं पास हुम आगरे आज ये सोच के हम तो घबरा गएं बनना जाएं बनना जाएं ये दिल के लगी का वरोसा नहीं तो जुन्द की साव परस की सहीं इस दुम्री दुम्री तो आज तो इस दुम्री ये शोच आजाएं परस की साथ होट है या कवल, उबसूरत हो तुम जैसे कोई घजल तुम तो करने लगे शायरी, शायरी का भरोजार नहीं जिन्दगी सा परस की सही, जिन्दगी का भरोसा नहीं चांद छुप जाए तब क्या पता, चांदनी का भरोसा नहीं जिन्दगी साथ का भरोसा नहीं जिन्दगी साथ के लिए तो इसी कहा है आप, आदी खंटे से नास्ता तयार है, यह आमने दुबारा गरम करके लाई हूँ, मैं कहते हूँ आराम से बैठ के नास्ता तो कर लिया करो, अरे आराम हराम है मिस्स सीमा कुप्तार अच्छा बैठो, अरे विजया अब तुम कहा चले गए, आओ बाबा, आगया आगया बावी, गुद मॉनिंग, गुद मॉनिंग, गुद मॉनिंग, गुद मॉनिंग, प्लीज, तुम दोनों भाईयों से तो मैं टांग आ गईगी, बस एक मिनट, हलो, हम बोलो करें, बस अ आगया है, ने, एक हंडे के बाद, अरे डालेंग, एक घंटा क्या तुम कहर दो, आज हम आफिस से नहीं जाते हैं, चलो, चलो, बैठो, भापी, तुम ही बैठो ना, पुलीस वाले भी, विजया एक बात है, तुने पुलीस की ट्रेनिंग तो लिये लेकिन इस नौकरी में कर बढ़ है, ना दिन दिन रहता है, ना रात रात, हर वक्त आफत है, वनीमत है, आज इतना तो सोचे आपने, तुने तो बकालत देखी है, जैंत के भी रह था, तो उसका एस्टेंट क्यों नहीं बन जाता, मेरी भी ये रह है, तुम भूलकर भी पुलीस की नौकरी मत करना ठीक है, भावी, तुम कैसी है, तो नहीं करूँगा, वैसे भाईया, वो औरंगबद कॉलेक्स से मेरे पास प्रोफिसर की ओफर आई है, अगर आप लोग इजाज़त दें तो मैं कली जाइन कर सकता हूं, प्रोफिसर की नौकरी, ये तो बहुत इज़त की नौकरी होती है, मैं तो कहता हूं, तु पौरण जोहर कर ले, आपने शैसरा सुना दिया, ठीक है, जाई आप काम पे, और ये चला जार अरंगबाद, मैं अभी जुट के इस पैक कर देती हूं, मेरे बारे में तो कोई सोच रही नहीं, अरे भावी, नाराज क्यों होती हो, जैसे तुम जैसे वैसे ही करूंगा, ओके, तुम बंबे में नौक्री करोगे, और शादी करके घर में देवरानी राओ, ताकि मेरी बोरी तूर हो, और इनकी बोरी शुरू हो जाए, यह, यह, एक आएक नौकरी से शादी की बाद कांसे तो पख़़ी, एक आएक नहीं, मैं बहुत दि काती हो, हु हु ह हु हम हुह, हु ह महाराणी जी, और चाएल राई हुं महारानी जी, सैंक्यू बावी मैं आत lunar परिया। क्या बा hey rules, और तुम बड़ा रोमेंटिक गान हो, मूजी कुछ ऐसा है बावी आप नहीं समझेंगी, हाँ, मैं भला क्या संझेंगी। ये जिन्देगी की सबसे खुबसुरत रात है आंधे और तूफान उटी होटल का कमरा विजे का विजे का साथ होना लगता है मैं जिन्दगी में जो कुछ पाना चाहती थी विजे के रूप में मुझे मिल के आ है गुद मॉर्निंग भावी थैंक यू फदिती हरिका का कहीं बाहर गये हैं क्या जो आपको चाय लानी पड़ी ननीदा को स्कूल छोड़ने के भावी आपसे बात करनी थी तुम अपनी बात बात में करना पहले मेरी बात सुनो क्या कल सीमा आई थी आच्छा अहां तेरे लिए विजे का रिष्टा लेकर तो तुमने क्या कह मैंने मैंने कहा विजे की शादी प्रिया के साथ ये तो होई नहीं सकता हमारी प्रिया आपके विजे को बिलकुल पसंद नहीं करती तब तो उनको बहुत बुरा लगा होगा ना लगता है तो लगे मैंने तो सची बात बता दी आखिर तेरी जिन्दगी का सवाल है कोई मज तो नहीं अच्छा मैं चलते हूं भावी वो क्या है ऐसी भावी वो वो क्या बात है भाई अमिद भाई साब भाईया की बहुत अच्छे दोस्त है ना हो सुनेंगे तो बुरा मान जाएंगे तो मानते रहे तुझे भटी में तो जोक नहीं सकते जिस आदमी से दिल ना लगे उस आदमी से दूर ही रहना चाहिए और फिर ऊटी होटल के कमरे में तुझे एक साथी भी मिल गया है और जिंदगी में जो तुम पाना चाहती थी वो भी मिल गया है भावी तुम है आगे कुछ अब आभी बताते हैं भावी मेरी डाइरी दो ना भावी भावी तो यही अब ये शादी हो ही नहीं सकती, एक बार मना कर दिया तो कर दिया, हाँ पांबी गल्पी हो गई ना, लो खान पकरती हूँ ऐसे नहीं, जोर से अब मेरे साथ कभी ट्रामा तो नहीं करीगी ना नहीं लुष अब आसरी हो болो बार खादी हो अब र northernने ही झाल झाल महारामी ची जी बभी एक ही दिन में प्यार के पंची दिनोरा गुलके अरे शाम होती पंची घर लोटाते हैं तुम इतनी रात को आई हो उसे कहां छोड़ाईं मेरी अच्की बावी ममी जी चारामी कारी सुना मुझे नीन दारी है नीन दारी है? चलो एक राजा था और एक राजी उनकी एक छोड़ी से गुड़िया सी राजकुमारी थी उस राजकुमारी के पास चांदी और सोनी के बहुत खेलोने थी बंदर, शेज, घोड़े और बिल्ली पे थी ममी उस राजकुमारी के पास मिठू नहीं था आँ आँ बाबा उसके पास मिठू भी था अब तुम सोजा आप जाके सोजाए ये तो पूरी कहानी सुनकर ही सोईगी गुद्नाइट पापा। गुद्नाइट बेटे तुम जब लिए ना सोजा बेटे अरे तुम अभी तक सोई नहीं? मुझे नीन कहा आती है तुमारे बगाएट पैर दबाओं? नहीं मुझे भी नंदीता की तरफ पहले कहानी सुनकर तुम नंदीता हो क्या? अरे नंदीता ना सही लेकिन नंदीता का पापा तो तुम बच्चों से कम नहीं हो बस थोड़े से बड़े हो गए हो तुम भी थो थोड़े से बड़े हो गए हो जब पहले मिरी थी ना तंग मत करो तो कहानी सुनाओ हाथ सीदे रखो तब सुनाओंगी लो, हाथ सीदे, सुनाओ हाँ, बहुत दिद हुई एक बार चैन कुमार खोड़ी पर सवार होकर शिकार खेलने के लिए जंगल में गए वहाँ वहाँ उसे एक लड़की की चिल्लानी की आवाज समय दी बच्चा आँ बच्चा आँ बच्चा आँ बच्चा आँ बच्चा लेकिन लेकिन एक बात बताईए आप पारी में गिरी कैसे अब बालेंस विगड़ गया ना उलट गई मैं पानी में गिर गई अरे कमार की लड़की आप तैना आता आपको अजीव लड़की है तैना नहीं आते तो बोर्टिंग करने निकल पड़ी मुझे क्या मालूम था ना उलट जाएगी मालूम होना चाहिए एक्टरेंट तो कभी भी हो सकता है अजीव बेवकूव लड़की हैं आप आप तो डाटते ही चले जा रहे हैं किनारे तक ले चलिए ना किनारे पर ज़रूर ले जाओंगा लेकिन एक छोड़ा सा प्रॉब्लम है प्रॉब्लम हां क्या प्रॉब्लम मुझे तैरना नहीं आता हां अजीव आद में आप तो फिर हनुमान की तरह कूच यू पड़े हां खूच गया आपको आपको देखा दूर से कि आप चिला रही थी बचाओ बचाओ हम भी कूच पड़े आप हसे ही रहेंगे या आप हमको किनारे भी ले जाएंगे अहां किनारे तक एक ऐडिया है बोड के सारे किनारे तक पाहुंच जाएंगे तो आप ठीक तो हैं हाँ है किनारा आ रहा है आपका अनुराधा बड़ा फुब्सूरत नाम है आप शुक्री आदा करना चाहती है ना जी बस कल मिलने का वादा कर लीजेगा अपने आप शुक्री आदा हो जाएगा लेकिन एक बात है हम यहां से जाएंगे नहीं तो कल मिलेंगी कैसे खुड़ा आप अरे जाने की बात करने हैं आप अरे मेरे पास घोडा ऑए गोडा पस इसी पर बैट कर निकल पड़तते हैं खोडा हां हां आ अंदानी गोड़ा है बड़ा नामी गोड़ा है इसके दादाने डर भी चीति डर बी कल आप इस पर मिल ले आएंगे जी नहीं हम अपनी कार में आएंगे कार आपको चलाना आता है अगर चलाना नहीं आता तो आप से मिलने कैसे आएंगे जैसे तैरना नहीं आता था और जील में कुछ पड़े अगा गुद मॉनिंग गुद मॉनिंग, मानगे आप तो सचमिच कार चला करा है मानगे ना और एक अर्जी भी लाया हूँ अर्जी? यहाँ एप्लिकेशन कैसी अर्जी? मुझे एक बीवी चाहिए वांटिड वाइफ ओ, वांटिड वाइफ? तो अखबार के वांटिड कॉलम में छपा दीजी फॉरन मिल जाएगी मुझे अखबार वाली बीवी नहीं चाहिए मुझे तो वो बीवी चाहिए जो पानी में मिली थी बताएए तो सही उसके लिए अर्जी कहां देनी होगी वो अर्जी आप मुझे ते दीजी मैं देखती हूँ क्या लिखा है ओ, wonderful नहीं इस जार करोगी नहीं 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 दिल मेरा नसोड़ों इन धूरों को छोड़ों कर भी खिल जाते हैं तभी नहीं बोलो प्यार करोगी नहीं बाबा इकरार करोगी मर जाए तड़क कर यार कोई एस करता नहीं हिनकार कोई कोख मिलता है अपने दार कोई हम रोपता नहीं दूबार कोई इस प्यार की दुहाई कोई कोई हर चाई ऐसा होता है सभी नहीं कोई इंतिजार करोगी नहीं नहीं एक तुपार करोगी नहीं नहीं तो हो जिल से अभी नम चल जाए दो छार बरस ये संभर जाए आए आज जवानी कल जाए कल आज में दाज निकल जाए इचोड़ बाते बना नहीं है साथ बापना कुछ बात तुम्हारी जुनी नहीं ओ बलो प्यार करोगी नहीं नहीं इस प्यार करोगी नहीं नहीं दिल की पिजुदाई के काने लगा मुझे रोप लो तुम्हें जाने लगा रुक जाओ ये दिर ख़राने लगा मुझे प्यार पे होस्ता लगा बली तो अलो तृरो तो अभे अशे में चाहरे मेंन होना यह एमारें क्राइटिन इया कर दो जांट हरॉआ थर चाहटी ईया आखि और य५जामा से अ Renya जो कि एक गुरूनाथ नम का आदम आप से मिलना चाहता है कुरूनाथ अरे वह तो अपना आदमी बला लो चलो तुम्हें साब में बलाए ठेंक्यू सलम साथ सलम क्या खबर लायो गुरुनाथ मलोतरा उसके साथी आज रात को जाच पर आने वोले और आज रात को सारा समन उतार दिया जाएगा बिलकुल पकी खबर है गड़ तुम ऐसे करो जैसी माल उतने लगे मुझे फोन कर देना ओके मैं तुम्हारे फोन का इंदिजार कर आधा क्यूँर वोड़ी चार्मिंग बूटीफ ल गैर्लै काम की बाथ कर ड़े और बड़ी पहले चेर तो कर लो पर काम की का सब्यार ठोल्यों। आरा माल साट लाका अमारा माल तेयार है बर लगता साथ तक अ कि मदगयों अरे जितना माल चाहिए उतना मिलेगा हमारे मुलत्रा के बेटे सुरेश ने चरस गांजा अफीम की सारी बार्कट समखाल ली है बड़ी, इस बार्व में पेम इंटे गोल्ड में लेगा, सोनना सोनना सोनना? ओके साथ, ओके साथ जितना हो ना, उतना सोनना यह रहा हाँ यह को ने? पड़ी क्या हुआँ याँ को यह दे? को जो कर अमारी बाते सुन्दा है मलेरा? क्यास चीफ? यहाँ भी कोई साथ जो छुपकर आमारी बाते सुन रहा था यहाँ तो कोई नहीं चीफ मैने खुद अपनी आंकों से देखा है गुरूनाथ वायब है गुरूनाथ? वो ना है आदमी फॉरन धूनों से क्यों आचे तुम लोग है? अरे वडी जल्दी करो नी चलो आओ अरे लोगे रहाँ रहाँ पुर्णकंटर में आध थासी भी रहाँ का अ तायव हलो पुर्ससन यह थी अमत गुपता है? हम अर्नाथ, भलो अहा? अच्छा? अलो वर्नाथ? हम से गुपताली वाफ दो... मैं... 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 यार! हुआ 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 है हुआ हुआ है दो हुआ हुआ! गलाथ dönें प्हुजस है एमेरी आपरेखे! कि दो जूएसों ला चाना! प्जूए ही हाईना! याह, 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 याह! हरामजादे खून करके भागता है अरे चल अरे चल हरामजादे बोल बो रिवॉल्वर कहा है सार वो रिवॉल्वर इसना समंदर में फेक दिया क्या समंदर में फेक दिया ए गड़ी दोको कि क्या बात है अमित साब कोई मर गया क्या मर नहीं गया मारा गया है लेकिन इस वक्त तुम यहां क्या कर रहे हो अपने कुछ विदेशी दोस्तों से मिलने आये थे एक चोटी सी पार्टी सी जाजबर हंगामा सुना आपको देखा और रुक गए अच्छा हुआ अगर रुक ह तो इसे भी देख कर जाओ यह तुम्हारे आदमी ने यह खून किया है मेरा आदमी खून क्यों करेगा आमित साहब बेचारा क्रेन से किरके मर गया होगा हाँ और रुस्तम जी को तो खामखा अपने पकड़ लिया खामखा नहीं इसने यह खून मेरी आखों के सामने किया है इसी भी साब पुलिस की आँखों पे कौन भरोसा करेगा रुस्तम जी को आप ही छोड़ दीजिए तो अच्छा है नहीं तो अदालत में अगर भगवान में उतर आयना तो इसे नहीं बचा सकता क्योंकि इसका चश्मदीद कवा मैं हूं तो मिस्टर अमीद गुपता आप मेरी आँखों के सामने हुआ था क्या आपको मालूम है कि रुश्तम जी जिन पर मुर्डर का इज़ाम है यह मलोत्रा एंड संज जैसी इजदार कंपनी के मुलाजिम है मलोत्रा एंड संज आप उसे इजदार कंपनी कहते हैं बड़ ताजूब की बात लगता है कि जाती दोर पर आप मिस्टर मलोत्रा को पसंद नहीं करते हैं आपके उनसे कोई अदावत कोई रंजिश जी नहीं मेरी मलोत्रा से कोई जाती रंजिश नहीं लेकिन इनके कारणामे खर शोड़िये मुझे जो कुछ कहना है मैं वक्त आने पर कहूंगा ओके ओके लेकिन आप इतना जानते हैं कि रुस्तम जी मुलात्रा जी के मुलाजिम है यहां जानता हूं क्या आप अदालत को बता सकते हैं कि पुलिस के पास इनके खिलाप कोई भी क्रिमिनल केस का रेकॉर्ड है जी नहीं क्योंकि खानूनी दावपेश से आप इन जैसे गुनहगार क्या आप उन सब लोगों को पैचान सकते हैं यह नहीं उन सब आद्मियों को पैचानना तो नामुम्किन था क्योंकि वांधेरा था सिर्फ दूर एक मध्यम से रोश्नी थी फैर परचानने की बाद छोड़िया गिनती तो सही बता सकते हैं कितने लोग थे पांच साथ मैं वह सब्सक्राइब होगी कि दूरी से इतने अंदेरे में आपने सिर्फ रूस्तम को पैचान लिया हैरत की बात से इसमें हैरत की क्या बात है मैं खुछ चश्मदीद गवाह हूं मैंने खुद उसे गोली चलाते हुए देखाए मिस्टर गुपता यह पुली स्टेशन नहीं आपके अनुसार गोलियां चली थी नहीं क्यों लगता है कातिले वह पिस्तौल समंदर में थेख दी तो कि आपने समंदर के बैट में तलाश नहीं की तलाश चारी है लेकिन वह पिस्तौल अभी तक हासल नहीं हुई वाह खूब बहुत खूब आप पुलिस के इतने बड़ रुस्तम जी को पैचान सके और पकड़ सके जिने की यह मिस्तर मुरातरा के साथ एक बार नहीं कई बार देख चुके हैं यह गलत है यह ओनर खूंदृतम जी नहीं किया था होश की बात कीजिए मिस्तर गुपता किस हत्यार से मुर्डर किया गया था कहा है वो पिस्तौल ज करूंगा कि यह केस टिसमिस किया जाए अडालत पैरिस्तर जैन कुमा के बातों से मुत्तफिक है पुलिस के पास रुस्तम जी के खिलाफ कोई सबूद नहीं है जैन्त आज में तुमसे खुले आम लड़ने आया लड़ो या दिल खोल के लड़ो तुम अच्छी तरह जानते हूं आज जिस बदमाश को तुमने बचाए वो खुनी है कुरूनाद टॉक्याट की क्रेन पर फस नहीं गया था बलके फसाया गया था और आसमान की उचाही त सच लगा है कानून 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 के आँखों पर तुम नहीं देखते हैं उससे तुम नहीं देखते हैं चाड़ो तरफ चुरे बाजी लूट मार ड़केती मर्डर रेप का मादार गर्में तुम कानून की बात करते हो जैन्त वो कानून कानून नहीं जो कुंडे बदमाशों का दरबतार है वो इनसाफ नहीं जो इमानदारों के खिलाफ है क्या बच्चो जैसी बात करते हो कानुन का मकसद डर पैदा करना नहीं है कानुन का मकसद इंसाथ दिलाना भैजूरम और जुन करने वालों को पनाह नहीं देता घै Kane बचाता हूं बचाते हैं बल्के उन्हें बाइजद बरी होनी की कलाई से चमकावी देती हो जुर्म करके वो छूट सकते हैं इस बात का हुस्ता देलाते हो तुम्हारी कानूनी काबलियत उन बदमाशों की छादी और चौड़ी कर देती हैं एक उन्डा छूटता है तो दस को करें तुम दिमाग का दामन छोड़कर जजबाद की रौव में बहे जा रहा हूं ये जजबाद नहीं दोस्त नंगे हालात की आवाज जो तुम्हें सुनाई नहीं ती भगवान ना करें भगवान ना करें कभी ऐसा हाथसा तुम्हारे साथ हो जाए तो तुम देरी पर पच्टाओगे सर मैं भी चलू नए, तुम यहीं रुको ओके सर कहा जा रहे है साथ रहाज तो फिराज़। जास शूरत बड़ी थी उसकी जास शूरत बड़ी थी उसकी आईये, आईये जहरत असमत आप इस नाचीज के घर तश्रीफ लाए मुझे हुकम कर देते, मैं हाजर हो जाता हाँ बैठिये ना हमेद बाबू बैठिये है क्यों में संधाली ठीक बोला हाँ बड़ी तस्रीफ रखिये है यह कुछ नोश फरमाईएगा काले धंदों की गंदी खुशाली और कानून के शिकंजे से बार बार बच निकलने की काम्याबी ने तुम्हें मधोश कर दिया है ले ओभी क्या रखिया अगर गर सबस्क्राइब आप क्यांन की बात की आउनकी ये जाने लिए मंतर ज्मऱ्ागे हुँ कहां यह तन्य। कि अगर तफसील आपके कपजे में है तो आप हम सब को गरिफता क्यों कर लेती हैं तो और क्या है गली के कुछाया है कि अगर ये आपका पुलिस थाना नहीं है मेरा घर है हम आपकी तरह बत्ते माग और बत्तमीज नहीं कि हाथा पाई पर उसर आएं इससे पहरे कि हमारी श्राफत का बांद चूट जाए आप यासे तरशीव ले जाए है मैं तुम्हें खबरदार किये चाहता हूं कि आज के ब ये कुट्ता कुछ ज्यादा ही भूखने लगा है देखा ना साले ने गर्दन पकड़ दी सर आप करे तो एक गोली से इसकी जबान बंद कर दू ए चड़िया पुलिस ऑफिसर गोली से बढ़ेगा तो हंगाम हो जाएगा परेड़ा सालो हो गया पास इट वाल बी ताम किसा ना जैए अगर्द थे अगर्ड़ करेंगा फोर्ड़ जानना चाहते थे न मुझे मालूम उनकर गोदाम साब ठेक है बैठो गारी में अच्छा जब कि अगए थे तुम एरे साथ चलो यह टीक नहीं रहेंगा सब अगणों को आपके साथ देख लिया तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ेंगे सब अच्छा ठीक है तुम इनके साथ रो और देखो तुम लोग दांको चारों से खेर लो कमान करीम यासर कि यहां तो कोई नहीं देखता साथ ना अदमी ना अदम जाए चलो ऊपर चल के देखेंगे साथ कि यहां तो हमें खत्रा लगता है अरे पोलिस वाली होकर खत्रे से डरते हो कमान कि यहां तो कोई नहीं देखता साथ तुम रोगों में जाता हो रजटी थbn тебе आए से दिको साथ तुम्षा कर देखेंगे साथ तुम रूथी एंट यहां तो कि यहां टाए से तुम यहां थास早 exempt हुआ है मुझा जान्व परियुक्त अमक्राज जाने अमक्राज करें कि आत्मा को शान्ती दे कि आ हाँ चंगेजी हम तुम से बहुत खुश है यह लो तुमारा ही नाम थेंक्यू सेर मुबारक हो चंगेजी थेंक्यू अरे भाई सुना है अमद के छोटे बाई विजे ने भी पुलीस जोइन कर ली है करने दो हमें क्या फरक पड़ता है लागों पुलिस में पड़े हैं पर अमित गुपता की बात कुछ और ही थी वो नहायत शांदार और इमांदार अफसर था ऐसे अफसर ना तो खुद चैन से बैठते हैं ना हम जैसे शरीफ लोगों को चैन से बैठने देते हैं अरे भाई वो तो सब ठीक है लेकिन हो सकता है उसका बाई अपने बड़े भाई से चार कदम आगे बड़े और फिर उसकी पोस्टिंग भी तो बंबाई में हुई है वड़ी तुम बुल लो तो हम मनिस्ट्र को कहकर उसकी ट्रांसफर कहीं और करवादें हैं करवादो ट्रांसफर ज्वादों साने का अरे छोड़ो ऐसे नौस आपका साफसाथा है ओँ है हमेरे सुरेश बोलो माल का इंजाम हो गया जी डैडी माल तो मेरी बगल में पड़ा हुआ है आप दुबाई वाली पार्टी से कह दीजिए कि अगले हवते तक उने माल मिल जाएगा यहां माल की क्या कमी है ठीक है माल लेकर जल्दी वापिस विजे भावी तुम तचाती हो तुम्हारे नाचाने के बावजूर भी मैंने नौकरी क्यों की बस मुझे मुझे आशिरवाद दो विजे मेरा आशिरवाद हमेशे तुम्हारे साथ है जाओ यहां रोप दीजिए सर यहीं वो जग है सर वादमी यहीं लेकर आया था मुझे यकीन है सर यह उसी आदमी का काम है जो मैं यहां तक लाया था वह आदमी उस दिन के बाद कभी दिखाई दिया जी नहीं मुझे तो ऐसा लगता है कि इस मर्डर की पीछे सरूर किसी जाइंग का हाथ है तो सकता है सर वह उस आदमी का हुलिया सर वह बहुत लंबा और अजीब ती शकल का था वैसे मैं उसे देखू तो पैचान लूगा सर हमें आज सास की जिपने में को डाउन है सब में नज़र सब्सक्राइब करने पड़ेगी कि अधिया मालूम है पुलिस साली सुंगती रह जाएगी लेकिन चंगेजी की परचाई भी उन्हें नहीं मिल पाएगी चलाए फट्टा बंकर चला जल्दी बंकरो जल्दी बंकरोपड़ करने बंकरोपड़ कि अधिया कर दोड़ू में एलू आलू थ्रच नमर एमीपी इस सवन वान तू यहां से माल लेका रवाना हो चुका है ओब टो के ओवर करिंट तुम जल्दी से तंग दूपाँ और इस्पेक्टर जब फोन करके कोई पुलिस की वें पाँ कर दो कर दो कि अगरद कर दो प्रटॉर यह रहा है जल्दी प्रटॉड यह रडियो और यह अ कर दो कर दो अग। मेरे पीछह नगिये, मदच के निकलना, भी 5 ज्क dobrze होगा कर दो दो तो यहाग इंग जुड सकता है कर दो आगा, जब कर टू कर दो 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 जाता का है? पगरो इजे इसकते हैं तो और यह आपने इस यह तो वह आपनी है जिस लिए आपका दिल किया था कर दो कर दो किसका है जिसकी लिए काम करता है जिसके क्याने से वह ये यह था गिराई थी मुझे नहीं मालूस है इसने जबान खोल दीता हो इससे पहले की वोज जबान खोले इसके लिए क्वान करता है कुटा है कुटा है पूली वादी तरी पीशा करो अनो ओ अनो अनो कहा हूँ भै अरे बिया आप इस वक्त आपकी तब्बत ठीक है ना अनो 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 अरे बाई बदाई हो यह तुमारे लिए अचानल क्या बात है अचानल क्या बात है आज जी किस खुशी में इस बात तुमारी हिस्ट्री फेल हो गई है आज तुमारी भावी का जनम दिन है अचानल क्या अचानल क्या बावी तुमारे अरे मैंने का जी ऐसा थेंक्यू भी दीजिए ना हाँ भावी मैं आपके लिए मिठाई लग थी हाँ मिठाई लेने जाओ उसके सामें अचानल क्यों बोले क्या का मैंने अरे सिर्फ थैंक्यू तो मांगा है तू ना थैंक्यू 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 वेरी मॉश्याच जयनु तुछेयाद है आज Süकाण तिरा पहला जूनान हमने कहां करेंक्याद nozzle हौ बिताबं कारदन में तुम्हें तो कुछ यारी नहीं रहता जानते हैं आज मेरा जनम दिन है अरे पहले कुछी बता एक बढ़िया खुबसूरत अब तोफा लेकर आता है तो क्या हुआ बाद में दे दिना आहां बाद में बात पूरानी हो जाती है कि अ अरे आजाने मन आज तुझे एक तोफा देता हुँ पहले पहले प्यार का पहला बोसा देता हुँ आजाने मन आज तुझे एक तोफा देता हुँ पहले पहले प्यार का पहला बोसा देता हुँ इस बोसे को लोग हवाई बोसा कहते हैं इस बोसे को लोग हवाई बोसा कहते हैं आशिक इसको खूब सूरत धोका कहते हैं अपने दिल को खूब सूरत धोका देता हूँ महले पहले प्यार का पहला बोसा देता हूँ आज महाबबत दिल की धनकन बनके धनके की आज महाबबत दिल की धनकन बनके धनके धनके गी ये जिंगारी खुलक के शोला बनके धनके गी इस सिंगारी को अवा का जोका देता हूँ पहले पहले प्यार का पहला बोसा देता हूँ अर कितने दिन से सोच रहा था मैं इस वारे में कितने दिन से सोच रहा था मैं इस वारे में कुछ ना कहकर सब कह डाला एक इशारे में चाहत के इजहार का दिल को मौका देता हूँ पहले पहले प्यार का पहला बोसा देता हूँ आज जाने मन आज तुझे एक तोबा देता हूँ पहले पहले प्यार का पहला बोसा देता हूँ कि अनौ कि अनौ कि तुम्हारे साथ जितने वी दिन बीते हैं बहुत खुबसुरत है कि यह चाहता है कि एक एक पल सिर्फ तुम्हारे साथ ही गुजारों रहने दो कब से कह रही हूं चलते हैं कुछ दिन महाबलेश्वर घुमके आते हैं उदर नंदीधा भी नानी के पास नासिख चली गई है तो मौके चलते ही नहीं ठीक है तो कल ही चलते हैं प्रिया को बीजी रहेगी तो मुझे इनके साथ थोड़ा सा खाली वत मिल जाएगा हाँ हाँ यह हुई ना खुलम खुली बात हाँ तो हम सब कल मा बलेश्वर जा रहे हैं हाँ हरी काका जी वीवीजी सब सामान रख दिया ना कुछ भूल तो नहींगे भूलूंगा कैसे भाबी ये कैसे चली है और की लूँ ठीक है आप का है आप लाइडरी में है कोई क्लाइन सब्सक्राइब कर देता हूं वो मस्ती अपील कर देगा देगा है तो कोई बात नहीं देंसा लेकिन सब ने इनको बताया कि आप इनके लड़ते की फांसीर गुआ सकते हैं इसलिए इनको मैं आपके पास ले आया हम गरीब बिद्वापरी तबकार करनो सरकार हम तुमारे हा मैं एक मिनिट में आया है पैठी बढ़ी है क्या हुआ कौन आगया एक बुड़ी औरत है मरसी अपील का मामना लेकर आई है अपील की आज आखरी तारीक है तो क्या कहना चाहते है यह कि अगर आर्दी दाखिल नहीं हुई तो उसका बेटा फांसी के तक्ते पचला दिया ज मैं इसी बात नहीं है अनू समझा करो ना मैं ही समझा करो तुम मेरी दिल की बात मत समझना ठीक है तुम अपना केस लड़ो मैं कभी तुम से साथ चलने के लिए नहीं कोंगी मैं कौन होती हूँ ओ ओ आदे दिन की तुबात है क्या परोसा फिर कोई आएगा मेरा क्या पर ज असका केस कोई बीलड पाइब के दो कि चानी पड़ती है जैसे मनें बता है कि बारा बिच्ट दक मां अर्जी मन्जूर कर वा लूँगा तब टर विजह आता होगा कम वं कि कम हाम है कि वालो कि वीजे ङागर कि हाई प्रिया है तेरा समान का है थोड़ी सी प्रॉब्लम है प्रॉब्लम तुम भी नहीं चल रहे हो भावी लेकिन थोड़ी देर के बाद वो क्या है कि हो मिनिस्टर सब बैंगलोर जा रहे हैं वो दो दिन घंट एरपूट में रुखने वाले हैं उनकी सेक्रिटी की डिटी म क्यों पीया और क्या मत करो अशब तैयारियों हो चुकी है सब कम उर्भी बन चुका अप लोग चलिए हम पीछे पीछे आ रहे हैं वैसे आप लोगों को मांफ तो नहीं करना चाहिए वाना बनाया मुट चौपट कर दिया चलो भवी यह लोग बाद में आते रहेंगे ठीक हाँ अपना प्रोगाम क्यों खराब करें हम दोनों चलते हैं कप पर लडाएंगे म्यूजिक सुनेंगे एंज्वाइ करेंगे हम लोग चार बेस तक पहुंचांगे सुरा चाय भाइट त्रयार कर रखिया आप अपनी चाय खुदा के बनाएगा हमारे पास टाइम नहीं है कायम नहीं है अजी होजूर मैंने का इतनी दूर जा रहे हैं आप तरा गुस्ता तो थुगरीजिये आप यह हुई ना बात आई मैं मर जो रहा हूँ चलो जाएवाँ क्या हो पातुर गाड़ी करम हो गई मैंचाब देखता हूँ जी गई मैं है मैंचाब फिर क्या करोगे यहां से 10 मिल दूर प्लप पंप है वहां चले के आतों जी जल्दी वापिस आना आच्छाजी बाई शाब रोको, बाई शाब रोको, बाई शाब बाई शाब बाई शाब तोट गया है पाम तेख छोड़ देंगे जरा चल बढ़ जा हूं हो गयी एक गंटे की चुटी चलो तब तक मुजिक सुनते हैं झाल झाल आप लोगो को केला रेना ठेक नहीं हमारी फिकर मत कीजिए अरे कैसे नहीं है अरे मैं नहीं है अर्या आयूज अर्या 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 बढ़ लाज! Uh oh.. बढ़ लाजका! इसलिए आव.. कोई पूस्टेर!! अजयी.. अजयी.. आई! नजयी.. Uhm.. कर दो कर दो aha हो कर दुछ कर दो हुआ है कि हुआ है हाँ ठीक आपने बोले तो पहुंचे पाँचे कहेंगे अपतर हाँ पाँ फोल से है अरे यह कार यहां किसे यहां तो कोई नहीं है यहां तो कोई नहीं है भावी प्रिया बादूर विचता हुडिस कर यहां पुट मैं रखराको यहां एन। वैल, प्रियो, फरी बाभी रीम, फ्रियो, प्रियो, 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 प्यार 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 वक्त का क्या पता एक पद में हो क्या आज किसको खबर आज करने हो क्या वक्त का क्या पता एक पद में हो क्या आज किसको खबर आज करने हो क्या एक जूँका एक जूँका हवा का है ये आज में का धरोसा नहीं जिन्दगी सौ बरस की सही जिन्दगी का धरोसा नहीं तुम फिकर मत करो यार परेरा माल के साथ दुबाई पहुंच जाएगा पक्का अरे आगे सुरेश ये लो भाई सुरेश भी आ गया ओके ओके वाई क्यों मेटा सुरेश बहुत दिन लगा दिये तुमने अरे यह क्या हुआ जी ड़ी वो चूना बटी के जंगल में एक साला बदमाश मिल गया था उससे जान साथ में तुम बेटा उल्टे सीदे काम मत किया करो खामखाव कुछ मसीबन बोल्ले बैठोगे जाओ जाब बवार लगा चलो कि जाओ जैन साहब जो कुछ हुआ उसके लिए अफसोस से जादा होस्ता है मज़े हाला कि चुना भट्टी का इलागा दूसरे कमिश्णर के अडर है फिर भी मैं उसे बात करूँगा आप मदद करेंगे तो मुझे पुरा विश्वास है कमिश्णर सहाब कि वो दरिंदा पकड़ा जाएगा और जब तक वो दरिंदा पकड़ा नहीं जाएगा मेरा खुन खालता रहेगा पुलीस तो अपना काम करेगी लेकिन एक और जर्या भी है आप एक क्रिमिनल लॉयर है मिस्टर जैन आपने बहुत से बदमाशों को छुड़ा है बदमाशों के अपनी एक वरादरी होती है और सब जानते हैं किसने क्या जर्म किया है अगर आप अपने क्लाइंस मेरा मतलब है इन बदमाशों से पता लगाएं तो काम और भी जल्दी जानते हो सकता है आप ठीक कहते हैं मैं आज ही कोशिश करता हूँ जैन साव आप बैठी है तो सही आप फिकर मत कीजिए हम आपके साथ हैं आपका दुख हमारा दुख है आप होकम कीजिए इंट से इंट बजा देंगे मुझे आप से यही उमीद थी मलतरा साहब पदमाशों की विरादरी को आप अच्छी तरह जानते हैं आप लोग फिर मुझे उस आदमी का नाम और पता बता दीजिए जिसने मेरी बीवी की इज़त लूटी और उसे खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया अरे उस अत्य अगरवार वक्त दिन के करीब तीन बचे चगा चुनाबटी जंगल चुनाबटी चुनाबटी का चुनाबटी परेड़ा कुछ याद आ रहा किसी वर शक हो रहा है नहीं वह एगन से माइन में नहीं आ रहा है कगन विज़र याद करो ऐसा तो कोई आदी मुझे मीर चंदानी तुम्हें याद है चुनाबटी का क्लाइंट लेकर आए थे मैंने केस लगा था उसका क्लाइंट लेकिन चुनाबटी की और बदमाश को तो जानते हैं किसी पर तो शक होगा आपको शक को तो किसी पर चुम्हों तो रहा हां जैन साफ चुनाबटी तो छोड़िए माबलेश्वर पूना बंबई यहां के जितने लोगों को भी हम जानते हैं वह नहायत शरीफ आ मलातरा चिन सेख़ड़ों को तुम मेरे पास लाते रहे जिने मैंने फांसी के तक्ते से बचाया क्या वो शरीफ लोग थे बदमाश नहीं थे जैन साब वो बदमाश नहीं बलके बहुत ही बदनसीब लोग थे आरे वा मलातरा किरगट की तरह रंग बदल रहे हां कुछ तो तुम लोग जानते हो लेकिन बताना नहीं चाहते हो अरे तुम लोग बताओ या ना बताओ मैं तो से पताल से भी घसीट कर लाओंगा जिनदा नहीं छोड़ूगा सुरेश कि यह स्टेड़ी लू के पठे जांते हो तुमने किसकी बीवी पर हाट डाल दिया वो जैन तुम्हें फार्सी के फंदर पर पहुचा के रहेगा परेरा दुबाई तुमने जाओगे यह बदाद जाएगा और सुनो तुम लोगों ने जो कुछ भी देखा है या सुना है उसे हमेसा के इंगा अगर किसीने याद रख। तो मैं उसकी जान वे लूगा खाले मिट्व खाले के लिकषा ख़ाने लूग तो क्ना लगा तो खाता ही नहीं क्यों हो बिटे पापा क्यों रो रहे हो पापा मिठों में कुछ नहीं खाया मैंने उसको दिया उसने नहीं लिया पापा मम्मी उसको जेंगी जभी खायेगा ना पापा असकुछ ऑंकी पापा पाह चल्दी बिटा आ पोजल्दी डिएे हां बेटा कौ कर दो नि जल्दी पिला जी आबते आज रोत नहीं बेटे तो कि अधिया कि मैं क्या करूंग विजय कि मेरी कुछ समझ में नहीं आता मेरा दिमाग काम नहीं करता उसे नहीं सा जाता सब कुछ ठीक हो जाएगा तीरज रखिए कहां से लाओं तीरज विजय कहां से लाओं एक पल आसु उमरते हैं तो दूसरे पल आग भलकती है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं कभी-कभी ऐसे लगता कि मैं पागल हो जाओंगा नहीं भाईया अगर आप तूट गए तो दूसरों को कौन सबालेगा कुछ कुछ पता चला कुछ खबर आई नहीं भाईया ऐसे मामलों के चान बिन में थोड़ा वक्त लगी जाता है त्रिया कैसी है कैसी हो की आओ खुद देख लो इसे इस हाल में देखता हूं तो कलेजा फटने लगता है शौक और सदमें स्यादी पागल हो चुकी है कुछ प्रिया तो को तुन को म सब्सक्राइल को सूर्टा है कर दो हुच है तुम कोनो मेरे पास है तुम्हे तुम्हे माई रहा लूगी प्रिया मैं तुम्हार खूंच जोगी मेरे पास मताना मेरे पास मताना प्रिया मैं मैं विजे हूँ तरो मत विजे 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 तुम आ गए तुम आ गए विजे हाँ प्रिया हमें जरिंदे से बचाओ विजे हमें बचाओ प्रिया, यहां कोई नहीं है तुम अपने कमरे में हो, अपने घर में अपने घर में? मैं पर जंगल में थी प्रिया, प्रिया, प्रिया इसल लटातो मैं दोक्टर को फोन करता हूँ दोक्टर को बुलाने कोई ज़रत नहीं उन्होंने जी इंडेक्सिन बताया था, मैं खुद दे रही अभी की को जाएंगी देखी प्रिया की हालत, इस वक्त फे भी वो शान थे, जब मैंने उस हाथ से और शेयतान के बारे में पूछा तो बेकाबू हो गी, यह तो शुकर करो कि उस वक्त डॉक्टर माजूद था महलोतरा से कुछ पता चला, कुछ नहीं लेकिन आप तो कह रहे थे कि महलोतरा मात मत तो रोज कमीने की उचाय तो शेतान का पता पता सकता है लेकिन तरता है मैं जानता था, यह लोग अपने विरादर के खिलाफ और किसी का साथ नहीं देते इन नाशुक्रों के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया अमें ठीक कहता था एक दिन कुछ से मैं कहने लगा अगर यह हादसा तुम्हारे साथ हुआ तो बात पच्टा होगे यह कुछ तसीरे हैं जो बुलिज ने ली दी मेरी वरबादी की यादकार अब सिर्फ यह तस्वीर ही रह गई पीजे आज मैंने दो प्रतिग्या की है किया क्या है पाली आमित की काशम का कहता हूं इन क्रिमिल का किस कभी नहीं क्यूंगा दूसरी है तुसरी प्रतिग्या कि जब तक मैंनू का बदला ना लेंगा कि आपने केसिस किसी और बैरिस्टर को देदें मैं खाली नहीं हूं मुझे अपना मुकदमा खुद लगना है कि आप मैंने सोचा तुम्हारे साथ बैठकर विस्की प्यों मेरे साथ इंतजार कर रहा था इसलिए तो गिलास बनाएं लेकिन जैन साव आप तो जानते मैं पीते नहीं हो कोई बात नहीं आप तो दे सकते हो पैटो विस्की मैं भी नहीं पीता परेरा लेकिन बीवी की मौत के बाद गर में ची नहीं लगता पक मैं इकटा इसलिए हर शाम दोस्की तलाश में निकल पड़ता हूं तुम्हारे आया हूं तुम्हें कोई तरास तो नहीं अजी कैसी बाते करते हैं जैन साब शौक से बीज़े ना मैं अभी आया तो मुठोगी नहीं पर रहरा अब यभी कहाना अकेले बैठकर विस्की पीने कुछी नहीं चाहता बैठ जाहू एक जमाने में मेरा निशाना बहुत अच्छा था आज देखना चाहता हूं निशाना जैना यह तर्व नहीं पर रहा कि यह यह दर नहीं पर रहा कि यह आपने लिये निकाला है कि अज्ड़ अजिक्ट है और अच्छि अच्छिआ में खोट खुशी करना चाहता हूं है जोगशी आप और मेरे खर में पर रहा है मेरे घर में छोटी सी बच्ची है ना वो डर जाएगी तुमारे लिए मेरी लाज को फिकवाना बायाद का खील है लेकि फिर भी मैं नोट लिखकर जा रहा हूं ये कलम और काउस पड़ा है उठाओ इसे दिखो मैं अपनी जिन्दकी से तंग आकर खुदकुशी कर रहा हूं मेरी मौत का जिम्यदार कोई नहीं होगा जैन साथ ये क्या मुज़ाक है खुदकुशी आप करें और हैंड़ाइटिंग मेरी मैं खुद लिख देता परेरा लेकिन मेरे दोनों हाथ खाली नहीं है तुम लिखो मैं दस्तकत करतूंगा लिखो परेरा लिखो मैं जिन्दगी से तंग आकर खुदकुशी कर रहा हूं चलो उठो स्टूल पखड़े हो जाओ कि यह पना किस पंदे को अपने गले में डालो मेरी बीवी का रेव किस ने किया वालूब यह सब आप मुस्से क्यों बोच रहे हैं क्योंकि तुम्हालूं है कौन वरामजादे मैं खुश नीझालता यकीं कीजिए मैं यकीन कर रहा हूं तो फिर मैं नीचाह जाओं नहीं नहीं तुम कभी नीचे नहीं आओगे नहीं गुडबाइ परेरा गुडबाइ हुडबाइ परेरा गुडबाइ नहीं नहीं जरूर किसी नहीं उसे मार कर रसी पर लका दिया हुगा लेकिन वह मारने वाला है कौन है अरे प्रिया तो बहुत अच्छी लग रही है क्यों डॉक्ट साब ध भान में नहीं रहत्तल नहीं रूंट जा अट्र बिनों के लिए घुमान अंग्षक नहेंद भी तीरा को सृष्टिया तो यह कली में चलता हूं कोई दिनों के लिए कुछ विखाया हूं जो बैशाओ लेकिन आप सुबसब्स कंचसर ऑग विरकद्या चले तो जाएंगे लेकिन अगर आप भी चलते तो अच्छा रहता आपके लिए भी चेंज हो जाता क्या है कि वह नंदीता का स्कूल है और मुझे बाद जरूरी काम है तो ठीक है हम लोग कली चले जाते हैं कुछ याद आया प्रिया यह वही होटल है जहां पहली बार आके रुखे थे और इतफाक से कमरा भी वही है हां विजय आओ कि सब कुछ वही है सब कुछ वही है विजय और में वही को आज में वो नहीं हूं और भावी की याद आती ही वो दरिंगा अब वो सबाते भूल जाओ तुम धक्की भी हो ठोड़े आराम कर लो क्या बेन बांदो ना पापा बांदो ना बेटा तरह बैठो इधर हरी काका क्या बेटिया आपनों में बैग बना दी हा बेटिया रानी यह देखो तो आपकी मम्मी क्या करती मम्मी का बाएंगी बैटा कुछ दिनों में आएंगी आप तो अब्रिपन भी ने बनता मम्मी रात को कानी सुनाती ती ओभी करीने सुनाता है पेटा, आप स्कूल चलिए, आज के बाद हर रात, हम आपको कार्णी सुनाएंगे, ओके? ओके. पीची कर आ? चला. तब एक राजकमाझे को गोडा मिल आ, और वो गोडा पंक वाला था. बापा हमने है न प्रण स सबस्क्रिभी गोड़े कारें बहुत भांकु पापा नगी कारी सूना हो आ पापा नई काहनी सूनेगे आच्छा हम आपको एकनय काहनी सूनाते हैं एक थी राजकुमारी ओलिसल्फ एक दिन जंगल में कई वह पंच्षियों से बाते कर रही थी कि इतने में एक राक्षिर दिखाई लिया उसे वो राक्षिर को देखकर डर गई वह वहां से भागने लगी राक्षिर उसके पीछे भागने लगा बच्चाओ! बच्चाओ! अई! हागे है अ कि आ अ कि पड़ी जानत बाबू तुम्हें दड़ ऐसे तो अब तो प्रश्ट को बिलने जा रहा था पैजल लो गड़ी किदर है रास्ते में खराब होगी अरे वड़ी मुलोत्रा तो घर नहीं है और रजीब बात है कि तुम खुद मुलोत्रा को मिलने जा रहा है यहां वे ग्रूश्ट कर बोल के दिया था तो चलकर बोल दूगा लटी होगी दिल का मैद साफ हो जाएगा है जैन साफ यह और गरेट मैं दिल का बहुत साफ आप दी जो तुम को घर पर चोड़ते क्या करूंगा है जब से बीवी की मात हुई है घर में ती लीने लगता तो म तरह करते हैं जो ज जब तरह कंड़ा है कंड़ यह जबता है दो टो जुपान अगन हुआ हुआ हुए हुआ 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 है तरो मत मिर्चनानी हाँ खाई में गिरने का भी वक्त नहीं है कि उत्रो अज़ी इतो बड़ी संसान जगह है इधर क्यों लेके आया मिर्चनानी ऐसी जगह पर ही तो पीने का मज़ा आएगा बड़ी दाड़ू अले जैन साथ मैं तो नहीं नहीं बाते देख रहा हूं कि तुमने पीना कब से शुरू किया क्या करूं तुम तो जानते हो ना कि मैं पहले नहीं प्या करता था अब अकेला हो गया हो ना घर में ची नहीं लग कि अधर शाम दोस्की तलाश में रहता हूं वां गया माला तुम मिल गए है चाहिज कि जा आए है है वोड़ी असली माल है मज़ा आगे यह मज़ा तुम आपाएगा अचाहिए है हुआ है अ अचाहिख अ था इस व्रूप यह था है निकालना है कि यह तो अपने लिए है कि पीवी की मौत के बाद कि अकेला पन परदाश नहीं होता है इसलिए खुदकुशी करना चाहता है तुम इदर खुदकुशी करेगा हाँ घर में बच्ची है ना पिस्तॉल की आवाज से डर जाएगी तुम नहीं डरोगे मेरी लाश को इस खाई मे काड़ी में बैठों मैं कहता हूं काड़ी में बैठों काड़ी स्टार्ट करों केल में डालों मीर चंदानी सामने खाई है और मेरे हाथ में पिस्तॉल है मौत दोनों तरफ है पताओ मेरी पीवी का रेप किसने किया था तुम मुझसे को बूछता वड़ी क्योंके तुम्हें मालूम है मुझे कुछ नहीं मालूम मुझे कुछ नहीं मालूम तुम्हें मालूम है अगर किसी नहीं याद रखा तो मैं उसकी जान देखा जैसा मुझे छोड़ दो मुझे कुछ नियमालूम, कुछ नियमालूम ओ, पता तो, पता तो नहीं, मैंको कुछ नियमालूम मुझे छोड़ता, मेरे को छोड़ता निरचंदानी, अब तुम गाड़ी चलाओ के नहीं! यस नहीं! नहीं! गुद्पाई, मिस्टर मिर्चंदानी आओ, छोटी दीदी, आओ! साथ तुमको देखेंगे न, तो बहुत खुश होंगे! भाईया घर पे नहीं है, क्या? नहीं, उनका तो आजकल कुछ पता ही नहीं रहता नाजाने कहां चले जाते हैं? इतनी रात तक तो भाईया बाहर कभी नहीं रहते थे क्या बताएं छोटी दीदी? आप लोग आराम कीजिए, तब तक मैं खाना लगा देखेंगे नहीं, हरी काका, खाना हुनी के सथ खाएंगे ठीक है, तब शयद आज ओभी खाना खालें खाना खालें लोग भाईया आगे अरे आगे तुम दोनों कैसे हो प्रिया? ठीक हूं, मैं बिल्कुल ठीक हूं आज और तुम खामका पुलिस में चले गए तुम्हें तो कहीं डॉक्टर बाक्टर होना चाहिए था तुम्हें प्रिया को कैसे फिर्स क्लास बना दिया बिल्कुल पहले की तरह होते बिल्कुल फिर्स क्लास पहले की तरह आप इतनी रात को कहां गए थे? मैं वह कोई कास काम नहीं था निकल पढ़ता हूं कभी-कभी आपना दिल बैनाने के लिए हमारे पास आओ बेटे देखो वो क्या है वो अजी थकी हुई आये ना इन्हें आराम करने तो बहुत रात हो गई है चलो हम तुम्हें सुलाएंगे एक अच्छी सी कहानी भी सुनाएंगे हां मैं इससे सुलाता हूं कि नहीं नहीं यह एक्सिडेंट नहीं मर्डर है मर्डर दुश्मन हमारे पीचे हाथ दोकर बढ़ा हुआ है पहले परेड़ा गया और अम्भी चंदानी अगर हमने फॉरान अपने दुश्मन का पता नहीं लगाया तो हम सब की जान खत्रे में हैं अरे भाई यही तो मैं भी कह रहा हूं मलात्रा लानत है लानत है रुस्तन जी आप लोगों पर अभी तक मालूम नहीं कर सके वो कमभग तुलू का पथा कौन है क्या करें सब कातिल कोई सुरागी नहीं चुरुदा चुछा कि गगन फॉरन पता लगाओ कि हमारे खिलाफ किसने सर उठाने की जुरुत की है कोई हमारा अपना ही एजन तो नहीं हो जगता है अगर ऐसा है तो इसने शर्ति अपनी मौत को दावत दिये है दोस्तम दोबहें में फोन करो और सुरी चुझा कोई के फोरन यह चला है हुँ हुँ हु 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 है कि तसलिटे और सब्सक्राइब परोग पष्थ है अजो है कर दो दो कर दो कि कर दो पर उनको जल्दी बुलाओ अच्छा साथ यह लो तुम जा सकते हो तेन्ट कि उसे देख रहे हैं यह सर ऐसे चला जारा जैसे कुछ हुआ ही नहीं है कि मिस्टर चुनिया कि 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 में तो रुचा यह कि में यह जो कि भी यह जो बाज़ो कि मादस कर दो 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 कि अपार दो अपक्राघ जार पाइ ने हुटति कि अपार जून भार आपकी जब इंगार दिया जुटुरू बाग रहा था प्लास कर ना ड़कर रहा भाग रहा था यह जैकेट देखे सर कितनी भारी है क्या इस कहता है क्या है इस मैं ले जाए इसे मेरे पेटे सुरेश को हदकर ही लग गई है और तुम वहां से बुर्दल की तरह बागा है उस हराम हो और विजे को गोली सगीन उड़ा दिया बागी सब कुछ मैं देख लेता अखो चीखने चलाने से कोई फाइदा नहीं मिला असल मुद्दा यह है कि सुरेश को किसी ना किस तरीके से बचाना है अरे दूसरा कोई पुलिस ऑफिसर होता तो उसे पैसों से भी खरीद लेते लेकिन यह हराम जादा विजे हमारे सारे सबूत और केस पेपर उसके तापी में है एक बात समझ में आती है अब नौतरा इस वक्त हमें जयंत की बहां पकड़नी चाहिए वि जयंत कर वह यह तो तुम अच्छी तरह से जानते हो अरे यार लेकिन कुशिश करने में क्या नुक्सान है हाँ क्या अरज सुरेश का केस में हर्गिस नहीं लड़ूंगा शरम नहीं आती तुम लोग को क्या मू लेकर आयो तुम लोग मेरे पास जयंसाब प्लीज अगर सु तुम लोगों ने गिरगर की तरह रंग बदल लिया याद है उस बात को भूल जाएए जयंसाब अपनी बीवी की इजट और आबरे को भूल जाओ आएसा ग्यारो मैं साइट कमीनो कुटो इतने पत्थर दिल मत बनी है जयंसाब एक बात की तग्रीव को समझी है एक सादा क करोगे मलाथरा कि जान तक देने को तयार हो हम बड़े से बड़ा सौदा करने को तयार है जयंसाब आप बूली तो सही मुझे यकीन है कि तुम्हें मेरी बीवी के कातिल का नाम मालूम है बस मुझे उस धरिंदे का नाम बता दो मैं तुमारे बेटे का केस जी जान से हाँ बेटा अभी चलते हैं लेकिन आपने टिफिन ले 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 आप लोग गए नहीं अभी तक या दक्के मार के बार निकालो जी नहीं उसकी कोई जरूरत नहीं होगी नमस्कार जैन स्पीकिंग हलो कौन मरोतरा जनाब मैंने तुमसे क्या दिया था ना कि मैं तुमारे केस नहीं लड़ सकता हूं फिर भी जैन साब मैं अपने लिए नहीं बलके आपकी प्यारी बेटी नंदिता के लिए फोन कर रहा हूं वाट डियमीन मैं यह बता देना चाहता हूं कि आपकी बेटी स्कूल में नहीं बलके मेरे पास है क्या बख रहे हो तुम मैं बख नहीं रहा हूं बलके आप उसके लिए बिलकुल परेशान मत हुए ओके है हलो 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 कि देखते हैं अब वो करता क्या है अबख रेगा क्या नंगा नायगा क्या और न चोड़ेगा क्या बाजी अपने हाथ में है कमीरे आगे अपनी जात पर कुछते यह पता अनदीटा कहा है बोल जाने का है तेरा खूंद पजाओ आपना इस बेहुशी की दवा भी कर देंगे अधू नञद पार वो मेरे कब्से में किनापिंग के केस में मैं तुझे जेल बिज्वा सकता हूं तुम जानते हो कि मुझे जेल भजवाने से पहले तुमारी बेटी की लाश तुम्हें भजवा दी जाएगी अगर मेरी बच्ची को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें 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 भड़कने की जुरूरत नहीं है जैन बाबू खङ्मक्जक की अगरे तुम सच मुझ अपनी बेटी को प्राइब चाड़ करते हो तो मेरी मेरी शर्ट मंजूर नुझ। ओप पराप अभी औनलांधं के प्यार के लिए क्या धुक्त करते हैं देचाभ आम लिह बाती की प्यार सुख ईृटे की फिलीज तुम कमीनों का क्या वरोसा है और इस बात का क्या सबूत है कि मिर बेजी तुमारे पास है और वो सही सलामत है सबूत तुम सबूत चाते हो ना थेरो सबूत कीजियर पास कोई करने, चोटी बच्ची का फन के बिला है कि लीजय साब, अपनी बच्ची से बात कीजिये निटे मैं तुम्हारे पापा भूल रहा हूं यह जल्दी में लेए चलेंगे तुम्हे जल्दी आओ पापा, जल्दी आओ पापा तुम्हारी बुखा को छोड़कर हम जल्दी लेने मैं यह किस लड़ूगा तुम्हारी ननिता कहा है उसी स्कूल से नहीं ले आए ननिता वो नासिक छोड़ा है उसकी नानी किया है माजी का फोन आये तब यह ठीक नहीं तुम्हारी थी उसे देखना चाहती थी अंटी जी की तब बहुत खराब तो नहीं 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 इसी कुई बात नहीं है नहीं एक बड़ी खुशकबरी लाया हूं वह मलोत्र है ना उसके बेटे सुरेश को मैंने अरश कर लिया सबीन केस में हां मुबारक हूं क्या बात है आप कुछ परिशान से लग रहे हैं परिशान नहीं नहीं तो थोड़ा थग्या हूं ना जाकर थोड़ा आराम करता हूं कल कल क लगाँ अन्य सबात के खिलाब पहला इलजाम यह है कि उन्होंने प्लास्टर चड़ाकर कास्टम वालों की सिंपती द्याजितने की कोशिश की हाला कि साई दुनिया जानती है कि किस्टम वाले कितने तेज कितने पके हैं अपनी ड्यूटी के कहने का मतलब यह है यह अंर कि दॉक्टर की मेडिकल रिपोर्ट हाजिर है कि इस मेडिकल रिपोर्ट से साफ जाहिर है कि बातरूं में स्लिप होने के कारण टांग की हड़ी पर चोट आई अचानक हिंदुस्तान आना पड़ा इसलिए डॉक्टर ने प्लास्टर चड़ाना बहुत ज़रूरी समझा कि दूसरा जॉक्टर साब आवाज दी यह गाड़ी लेकर भागने की कोशिश कर रहे थे वाईू यू उनर जब इंस्पेक्टर साब नावाज दी अपनी ऐर करडिशन गाड़ी में बैठ चुके थे और जब एक आदमी ऐर करड़ी बैठता है तो बामने आवाज उसे तुनी इनके भागने का कोई इरादा नहीं था यह ओनर तीसरा इल्जाम तीसरा है आउनर सिपाई को ने का है सुरेश मलातव साब टार्ण कंट्रिस में गाड़ी चलाते हैं कई रेसों में उन्हें ने इसा भी लिया है और फास्त गाड़ी चलाने की बुरी आदत है फॉरन कंट्रीज में गाड़ी चलाने के सबूत की तौर पर मैं का ये इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस पेश करना चाहता हूं लेकिन और इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस होने का मतलब यह तो नहीं कि पुलिस के सिपाई पर गाड़ी चड़ाती जाए मुल्जम ने जान बूचकर सिपाही को कुचलने की कोशिश की थी ताकि वो फरार हो सके और यह ऑनने यह एकसिडंट जान बूचकर किया गया था जान बूचकर बलकि इतकाए को दूसरा आदमी भी होता तो कुचल जाता पर प्लास्टर था इसलिए वक्त पर ब्रेक नहीं लगी गाड़ी आउट अव कंट्रोल हो गई एकसिडंट इजन एकसिडंट यह उनर परार होने का इल्जाम बेबुनियाद है यह यह ओनर क्योंके मुल्दिम के पास सोने सब्रावा जाकेट था इसलिए सिपाही की परवा ना करते हो है वह फरार हो जाना चाता था जी नहीं आर जाकेट इनके पास नहीं बलकि गाड़ी के पिछली सीट पर था हमार राइट इंस्पे अगर पहले से वह जैकेट पहन कर आये होते तो कस्टम वाले उनकी तलाशी लेते और वहीं पर गिरिफ्तार कर लेते मैं तो पुलिस दर्खास करूंगा कि जैकेट के असली वालिक का पता लगाया जाए ताकि मैं आपने क्लाइन को इस इल्जाम से बरी कर सकूं औरे याप आपको मालूम होना चाहिए स्मगलस का पता लगाना हमारा काम नहीं बलकि पुलिस का काम है यॉर्णर मिस्टर सुरेश मलात्रा इजद्दार और अमन पसंद नागरिक है इनके पिता मिस्टर मुल्चन मलात्रा इस शहर के बहुत बड़े बिजनसमैन है जो इल्जाम शक्क करने में वक्त लगेगा यॉर्णर वक्त लगता तो लगने दीजिए हमें को इतराज नहीं है इन्होंने कोई जुरूम नहीं किया है इसलिए हमें किसी बात का डर नहीं मैं अदालत से दर्खवास करूंगा कि इनको समानत पर छोड़ दिया जाए और उसके लिए जितनी भ कि बैस सुने के बाद अदालत सुरिश मलुत्रा को दो लाक रुपे की जमानत पर रहा करना मन्जूर करती है आप मरसा थाने चलिए हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है से शर्व जी वह लोग चले गए कहां गया कि कि हुआ है हलो मलातरा तुम कहां गया बोगे थे मैं नंदेदा को लेना रहा हुँ तुमने मुझे वादा किया था कि सुरेश की छूटते ही तुम नंदेदा को वापस कर दोगे जन्साब सुरेश सिर्फ जमानत पे चूटा है अभी तो पूरा मुकदमा बाकी पड़ा है मुलातरा चलाने की कोई जरूरत नहीं जिस दिन सुरेश का केस खत्म हो जायागा आपकी बेटी आपको सही सलामत वापस मिल जाएगी मुलातरा माभी तुमारे पास आरू हूँ आपको नो सुरी अभी तो मैं बहुत बजी हूँ हाँ शाम को मिल सकते हैं इत्तफाक से सुरेश का जनम दिन भी आज है उसके रियार होने और जनम दिन की खुशी में एक चोटी सी पार्टी है तो आज रात हमारे जूवाले बंगले पर आजाओ वहां बाचीत भी हो जाएगी को की बाई मलातरा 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 क्या बात है भीया तब्यत तो ठीक है ना तब्यत है हाँ ठीक है लेकिन नंदित्या भी तो नानी के यहां से नहीं आए रुक्वे और रुक्य हुगी आजाएगी वह आजाती तो आपका मन लगा रहता हम मन तो लगा रहता मैं नासिक फोन.. नासिक फोन निए पोन करना पोन मोनी चल रहा है फोन खराब है कि मैं आपके लिए चाइब नव हम चाइब नव तो आप यह बैठे हैं मैं प्रिया पार दिखाना चाहता हूं कि आपकी और सूरिश के कितने चर्चे हो रहे हैं अख़बारों में तस्वीरे छप रही है क्या शौर्थ मिल रही है वाह कि कहना तो नहीं चाहिए लेकिन लाघ लानत है इसी शौरत पर लेकिन तुमने नहीं पूछा कि ऐसे मैंने क्यूं किया अरे मैं मजबूर था मजबूर एक परिस्टर की हैसियत से नहीं बलकि एक बाप की हैसियत से मजबूर क्या मजबूरी कैसी मजबूरी लुख स्थावब तो दूख लिए बंदीटा को चुप रिए ना मोलत्रा ने उसे किडेट कर लिया है स्थाब कर लिया है उस्मिए सुदै किया उसने कहा किया तो इस ने तका मुझे वापिस करतेगा लेकिन उसने मेरे साथ दोखा किया आपने मुझे इसब कुछ पहले को नहीं पताया मैं क्या कुछ क्या किया आपको मुझे आफ कर दिचे नहीं एसल पिर्या से कुछ नहीं कहना उसे कुछ नहीं मालू हो वह बिचारी सह नहीं सकेगी हा प्लीज की आपकेजन के ठीकार दिचे प्रमी कर दो काम तिर्मी माला प्रण नहीं में एककाय से इस अप्प आपते व अक्यारी साफ highway बाबी, बाबी, बाबी मुझका बचाओ, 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 बाबी मुझका बचाओ तुम जा के तो नंदीता को खतम करतेंगे यह मामना मेरी इजदत और अन्नो की बटत तुई आत्मा और मेरी बच्ची का है तुम प्रिया का ख्याल रखो मुझे अपना इसाब खुद जुका लेने दो प्रिया हरी का का हरी का क्या हुआ विजय बभू जरा जरा डॉटर को फोन करो प्रिया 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 अन्नो मुझे वो दरिंदा मिलकिया है हाँ मुझे एक पीले चीले हटले काले मौच उडाले आ जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी आवाज देती है पेता हुआ ही तो अरे मौद भी आएगी मौद से डरेगा तो क्या करेगा तीली जीले हसले काले मौच उडाले आ जिन्दगी जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी आवाज देती है जिन्दगी देती है कि आने वाले पल में ना जाने क्या हो जाए कल का क्या परोसा कल आए या ना आए आ अने वाले पल में ना चाने क्या हो जाए कल क्या परोसा कल आए या ना आए ऌई तोई जिनजी आवाज देखी है जिने का अन्दाज़ देते जिने का अन्दाज़ दुनिया से दिल का लगाना दोनों जल जाते हैं क्या शम्मा क्या परवाना आती जाती दुनिया से दिल का क्या लगाना दोनों जल जाते हैं क्या शम्मा क्या परवाना आय खाय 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 जिन्देगी आवाज देती है जिने का अन्दाज देती है पेता हुआ है तु मौत भी आएगी अरे मौत से दरेगा तो क्या करेगा पीले जीले हसले काले मौच उडाले जिन्देगी आवाज देती है जिने का अन्दाज देती है पुल्लू का पट्टाब आज इस खुशी के माके पर हम भी शामिल हो जाते हैं आपके आने से हमें बहुत खुशी हासिल हुई है आज की पार्टी में कितने खास-कास लोग आए हैं अरे हां यहां तो सभी पुराने दोस्त मौजूद हैं आज की पुल शक्ताओं आप लोगों को कैसे भूल सकता हूं मैंने तो आप सब को कानून के पंदस बचाया था ना जैन सब अगर आपने वह में ना बचा होता तो हम लोग जेल में चक्की पीस रहा हो या फिर हम इस दुनिया से ही उठके होते हैं यह तो अच्छा हुआ आप सबसे एक साथ यहीं पर मुलाका दूंगी है वर्टे बॉइ पुलाओ भैई अधार नहीं होगा जैन बाबू आज ही तो पैदा हुआ अरे बाइन उस तब जल्दी से पुला के लाओ ना उसे तब तक आपको शौप रमाइए अरे जैन साब के लिए जल्दी से कुछ विस्की लाओ है अरे गगन जैन साब को जूस पिलाओ ना यह विस्की कहा पीते हैं नहीं मलातरा पीने लग गया हूं जब से वीवी नहीं रही बहुत अकेला हो गया हूं किसी भी चीज में मन नहीं लगता इसलिए दोस्तों की कंपनी में पीने लग गया हूं चेर्ज जीजय साब सुरेशी आ गया है हाई सुरेश अरे जैन साब हमारे हो फाग के जो आप यह बढ़ारे है चनम दिन मुबारुक हो सुरेश इस खुशी के मौके पर हमारे हाज से घुट नहीं प्योंगे शूर शूर फाइरश जैन्ट यह जा बत्तमीजी है यह बत्तमीजी नहीं मलातरा यह तुम लोगों की कमीनगी का जवाब है बाड़ी मुझे मिरी नंदिता वापस करो नहीं तो यह गोली इसके आरपार होगी तुमारी बच्ची तुम्हें वापस मिल जाएगी नभी लेकर आता है तुम कहीं नहीं जाओ कि मलातरा कर दो कि नौचंदी कि इनके बच्ची को यहां ले आप लेकिन उसे यहां पहुंचने में कुछ वक्त लगेगा मैं इंतदार करूंगा तब तक तुम्हारा बेटा मेरी हिरासत में रहेगा आप अपने कुट्टों से कह दे पटा के ना चालाएं बंदों के भैंक दे वरना खून की होली में रंग दूंगा सबको कोई पाइर नहीं करेगा यह सब क्या है कुम जाओ इस रसी को चुमर के साथ लटकाओ क्या लटकाओ लटकाओ पैनो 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 तुसरा हाथ पीछे लाओ दूसरा हाथ पीछे लाओ मैंने का चाल खड़ाओ जावाँ जांत यह मत भूलो कि तुम्हारी प्यारी बच्ची अभी तक हमारे कपने भी है अगर तुमने कोई दोगा किया तो तुम्हारा ये लाडला मारा जाएगा यही तो पाप अपने बेटे के प्यार के लिए क्या कुछ नहीं करता हराम जादे यह बात मलात्रा को सम्झा दे नंदीता पापा आओ बेटा हमारे पास आओ पापा मुझे यह जले चले पापा पापा मुझे यह जले जले पापा मलात्रा मलात्रा मैं तुझे आखरी बार कहता हूँ नंदीता को छोड़ दो पापा पुझे यह जले चलो हाँ बेटे हाँ बेटे दोते नहीं बेटे हम आपको बहुत जल्दी घर लेकर चलेंगे आप एक काम कीजिये यह बेटिया हाँ यह बैट जाए हाँ तुम्हारी बेटी तुम्हें मिल गई है अब तो सुरेश को छोड़ो मलात्रा आज तेरे बेटे का जनम दिन है उसे खाल सोफा दिये बगए थोड़ी छोड़ सकता हूँ हाँ हरामजादे देख इन तस्वीरों को यह मलात्रा यह यह ले तूभी देख यह तस्वीरें यह तस्वीरें मेरी जिन्दगी के पर इसके खूनी पंजो के निशान है तू सब कुछ जानते हूँ भी इसे बचाने की कोशिश कर रहा था ना और आज आज यह मेरी बीवी की इज़त आज तो तेरी दगाबाजी की कीमत चुकाएगा नहीं जयन्स नहीं ऐसा नहीं करना मेरा एक लोटा बेजा है इसे छोड़ दू हाँ छोड़ दूं हा अरे जिस तरह मैंने अपनी बीवी की लटकती ही लज को देख अगा इसलिए इसलिए तो मारी जान पर हक सिर्फ मेरा बनता है इससे पहले इससे पहले कि मैं सुरेश को सजा दू तुम लोगों को तुम लोगों की सजा है तुम लोगी सजा है सजाए मौत अगर तुम अपने बेटे को आखरी बार देखना चाहता है तो बाहर निकाल अगर निकाल जैन तो चाहिए तो मुझे मार दें लेकिन मेरे बेटे को छोड़ दें प्लीज छोड़ दू कैसे छोड़ दू याद कर उस मंदर को जब तुमारे आद्मियों ने मेरे दोस्त अमीद को छट से गिराया था अरे याद कर उस मंदर को जब तुमारे बेटे ने मेरी पत्नी की इज़त लूटी थी और अब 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 अपने बेटे की लटकतुई लाश का आखरी मंदर देख तेखा मलात्रा फांसी पर लटकी उभी लाश किस तरह लगती आ है तैड़兩 !! कि यूरानर कि इस अदालत में मैंने सैक्रों केस लड़े हैं कानून की आखों में जूटी दलिलों की धूल जोक कर ना जाने कितने कातिलों को बेदाग छुड़ा कर ले गया हूं मैं तब मुझे यह नहीं मालूम था कि एक कातिल छूटकर दस कतल करेगा एक डाकू छूटकर तस मगनस को पैदा करेगा तब मुझे महसूस हुआ यहूटजर मैंने कितना बड़ा गनाँ किया है कितना बढ़ा पापिया है इसलिए यहूटर जिन दरिंदों को मैंने बढ़ावा दिया था उन्हें खुद मैं अपने हाथों से खत्म कर दिया हमेशा-वे अमेशा के लि को भी समझें यूरानर मैंने गुना किया है और मैं इस गुना से वाकिफ हूं और मैं ये भी जानता हूं कि इस गुना की क्या सजा मिलनी चाहिए और उस सजा के लिए मैं तयार हूं उस सजा के लिए मैं तयार हूं यूरानर ताजी राते हिंद की दफ़ा 302 के तहट जहिंत कुमार वल्ले अश्विनी कुमार को सजा मौज दी जाती है प्याँ हुआ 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 है हुआ हुआ है